नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज फिर आपका इस नए वीडियो में। और मैं जस्ट अभी सो के जगा हूँ। जगते ही मैंने जैसे ही अपना फ़ोन उठाया, मैंने यूट्यूब देखा, उसमें एक वीडियो जो है मैंने देखी, हेक्सा का Accident उस वीडियो में हो रखा था। मेरे ही एक यूट्यूबर भाई हैं और मैं उन्हें जानता भी हूँ, उन्होंने एक वीडियो बनाई हुई थी जिसमें कि उनके पास में पूरी जानकारी भी नहीं थी उस Accident की। हेक्सा की हालत देखिए पहले तो आप, और देख के समझने की कोशिश करिए कि इस Accident में क्या हुआ होगा और ये Accident कैसे हुआ होगा। गाड़ी सामने से पूरी तरीके से सुरक्षित है, बस गाड़ी ऊपर से ऐसा लग रहा है कि ऊपर से उसके ऊपर कुछ गिरा है। तो दोस्तों, जैसा कि अभी पहले हमने नेक्सॉन के साथ होते हुए देखा है, या ऐसे Accident आजकल बहुत हो रहे हैं जिनमें कि आप गाड़ी साइड से निकाल रहे हैं और ऐसे डंफर या ट्रक गिर गया आपके ऊपर, तो वैसा ही इस हेक्सा के साथ में हुआ है। ये हेक्सा Panipat के पास में हाईवे पर जा रही थी, इसके सामने दो बैल आए, आने के बाद हेक्सा ने ब्रेक लगाए, लेकिन राइट साइड से जो ट्रक जा रहा था वो कंट्रोल नहीं कर पाया और इस हेक्सा के ऊपर गिर गया। गिरने के बाद इस हेक्सा के अंदर चार लोग बैठे हुए थे, उनके बारे में मैं आपको अभी दो मिनट बाद बताऊंगा। पहले आप ये चीज़ सुन लीजिए कि इस गाड़ी को किसी भी क्रैश टेस्ट के दौरान टेस्ट नहीं किया गया है। हमें सिर्फ इतना पता है कि ये गाड़ी Tata आरिया के प्लेटफॉर्म पे बनी है और जिसको डिसकंटिन्यू कर दिया गया है। मेरी फैमिली में भी TATA HEXA है, हम लोगों ने 2017 में ली थी, तो BuildQuality के बारे में हेक्सा की मुझे बहुत अच्छे से पता है। और इस गाड़ी की हालत देखिए आप, Accident में क्या हो गई है, पापड़ बन गई है गाड़ी, पापड़ जिसे कहते हैं ना वो। और अब मैं आपको बताता हूं दोस्तों, मेरे एक मित्र हैं जो चंडीगढ़ से हैं, उनके एक नोन है जिनकी ये गाड़ी है और जिनके साथ ये Accident हुआ है। और इस गाड़ी में चार लोग बैठे हुए थे, चारों लोगों को चोटें बिल्कुल नहीं आई हैं, जिसे मेजर इंजरी कहते हैं ना हम, ऐसा कुछ किसी के साथ नहीं हुआ है और चारों लोग प्रॉपरली सुरक्षित हैं। किन्हीं रीजंस की वजह से मैं उनका नाम इस वीडियो में आपके साथ शेयर नहीं कर रहा हूं, जिनका की जिनकी ये गाड़ी है, जिनसे ये बिलोंग करती है। बट दोस्तों, चार लोग बैठे हुए थे गाड़ी के अंदर और चारों लोग प्रॉपरली सुरक्षित हैं। मैं स्क्रीनशॉट्स भी आपके साथ कुछ लगा दूंगा, जिससे कि आप देख के आपको पता लग जाएगा कि मैं जो कह रहा हूँ वो कितना सच है और कितना झूठ। बाकी दोस्तों, मेरी राय आपसे यही है कि गाड़ी खरीदते वक्त फीचर्स के साथ बेशक आप कॉम्प्रोमाइज़ एक बार कर लीजिए, लेकिन सेफ्टी के साथ बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ मत करिए, क्योंकि सेफ्टी ही है जो कि आपको वर्स्ट टू वर्स्ट कंडीशंस में बचाती है, कोई फीचर नहीं बचाता। बाकी आज की डेट में अगर आज की बात करूं तो आज की डेट में तो जो सेफेस्ट कार है, जैसे कि Tata अल्ट्रोज़ है, Tata नेक्सॉन है, एक Mahindra X U V three double O है, इनके अंदर भी आपको बहुत सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं।
लेकिन उसके बावजूद भी अगर आप एक घटिया BuildQuality की गाड़ी लेना ज़्यादा पसंद करते हैं तो फिर आपकी पसंद को सलाम है मेरा, क्योंकि फैमिली सबकी होती है और फैमिली सबके लिए इम्पोर्टेंट होती है। और मुझे ऐसा लगता है कि एक घटिया BuildQuality की गाड़ी में फैमिली को हम कैसे सुरक्षित महसूस करवा सकते हैं, क्योंकि हमें तो पता है यार, उन्हें चलो नहीं पता कि ग्लोबल एनकैप क्या होता है, क्रैश टेस्ट क्या होता है, लेकिन हमें तो पता है जिस गाड़ी में हम अपनी फैमिली को बिठा के घुमा रहे हैं उस गाड़ी को कितने स्टार रेटिंग्स मिली हैं या उसका टेस्ट करा भी गया है या नहीं किया गया। फैसला आपका है, मैं केवल सुझाव आपको दे सकता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। सुरक्षित रहिए, सीट बेल्ट पहनिए, ध्यान से गाड़ी चलाइए, जितना ज़्यादा हो सके उतना सेफ्टी को प्रमोट करिए। वही गाड़ी खरीदिए जिसको ग्लोबल एनकैप या फिर किसी और आ, संस्था के द्वारा क्रैश टेस्ट उसका किया गया है, जिसकी BuildQuality बहुत अच्छी है। बेकार BuildQuality की गाड़ियाँ मत खरीदिए, वो आपको धोखा दे सकती हैं और देती हैं। बहुत सारे Accident हम देखते हैं। बाकी thank you so much once again. जय हिंद, जय भारत।